दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किस तरह से आप जो है अपने Google Drive के स्टोरेज को कम कर सकते हो। इसको करने के लिए सिंपल से आपको आपके Google Drive में चले आना है। Google Drive में आने के बाद यहाँ पे देख सकते हो सबसे ऊपर में आपको थ्री डॉट नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे देख सकते हो अभी मेरा जो स्टोरेज वो कितना फुल है, ठीक है, पंद्रह जीबी में से five point eight G B usable है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारा यहाँ पे जो मूवीज का फाइल है वो सेव हो चुका है। जो भी आप गूगल से डाउनलोड करते हो वो यहाँ पे सेव हो जाता है। सारा फाइल सेव नहीं होता है, लेकिन कुछ फाइल Google Drive में सेव हो जाता है। तो मैं सिंपल से हार्ड ड्राइव वाला फाइल थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ पे जो है सबसे नीचे आके रिमूव करूंगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा है मूव टू ट्रेस, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे सबसे ऊपर में थ्री डॉट नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन नजर आएगा ट्रेस का, इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ जो हार्ड ड्राइव था, यहाँ, यहाँ पे मतलब जितना भी फाइल होगा सबको आप डिलीट भी कर सकते हो, यहाँ से आप रिस्टोर भी कर सकते हो थर्टी डेज के अंदर। मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ, इसका कोई भी काम नहीं है, ये सबको भी डिलीट करता हूँ। डिलीट करने के बाद सिंपल से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद सिंपल से एक बार आपको रिफ्रेश मार देना है। जैसे आप रिफ्रेश मारोगे उसके बाद देखो यहाँ पे जो है आपका बहुत ही डेटा कम हो जाएगा। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे नौ सौ नब्बे एम बी यूज हो रहा है पंद्रह जी बी में से। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप अपने Google Drive के स्टोरेज को कम कर सकते हो।